हेलो एंड नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Love Infinite चैनल में। आपका पार्टनर DIVINE MASCULINE, जो कि अभी थोड़ा सा डिविनिटी में थोड़ा कम है, तो हो सकता है कुछ ना कुछ बातचीत हुई हो, कुछ ऐसी बातें हुई हो जिसमें कि नोक-झोंक वाली बात हो जाती है, जिसमें कि सेपरेशन हो जाता है और कोई ना कोई बात आपको ट्रिगर कर जाती है। तो आज DIVINE MASCULINE की डिवाइन फेमिनाइन के लिए किस तरह की एनर्जी है ये बताने जा रही हूँ। उनका true message, true soul message क्या है? उनका true soul message divine feminine के लिए यही है कि हाँ, ये जर्नी के बारे में थोड़ा बहुत मैं जानता हूँ, इस रियल्म के बारे में मैं जानने लगा हूँ। आप फीमेल को भी उसको इस तरह से सोच सकते हैं। हिंदी में तो जानने लगा लगी बोलते हैं, बट इस तरह से आप ये समझ जाइए कि आपका DIVINE MASCULINE फीमेल बॉडी में भी हो सकते हैं, तो वो इस तरह से सोच रही होंगी आपके लिए, ठीक है। तो वो इस नॉलेज को, इस सोल जर्नी को, इस हार्ट या थॉट के सिचुएशन में अब नहीं है, इस ट्रू लव एसेंस को वो जानने लगे हैं। और आपका जो DIVINE MASCULINE है, जो कि अभी भी पूरी तरह से डिविनिटी में या कंप्लीटनेस में नहीं है, तो उन्हें गाइडेंस मिल रही है। कहाँ से? यूनिवर्स की तरफ से ज़रूर गाइडेंस उनको मिल रही है। उनके शब्द अब कुछ अलग तरीके से एक्सप्रेस हो रहे हैं। हो सकता है कि वो प्रेजेंट में रहना सीख रहे हों और वो यही कह रहे हैं कि मुझे तुम्हारी प्रेजेंस से एक सोलेस, एक स्ट्रेंथ और एक पर्पस मिलता है, तुम्हारे बिना और कुछ, कुछ सुहाता नहीं है, मैं तुम्हारे बिना इनकम्प्लीट हूँ। मेरे कहने का ये मतलब है कि DIVINE MASCULINE कहीं ना कहीं रिग्रेट भी कर रहे हैं कि मैं तुम्हें छोड़कर गया या तुमसे अलग हो गया या तुम्हें मैंने जस्ट इग्नोर किया। वहाँ से मुझे पता लगने लगा कि मैं तुम्हारे से कंप्लीट होता हूँ, मैं तुमसे ही स्ट्रेंथ पाता हूँ। हम दोनों ही एक दूसरे के साथ बाउंड होते हैं, एक प्योर कनेक्शन में बनते हैं और हम आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, ट्रांसेंडेंस होते चले जा रहे हैं, टाइम एंड स्पेस से बिल्कुल ही आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। ऐसा उनका कहना है, मानना है। इसी वजह से ये बार-बार आपके पास आते हैं और मुँह की खा के चले जाते हैं। मुँह की खाना का मतलब है कि कहीं ना कहीं आप उन्हें अब उतनी तवज्जो नहीं दे रहे हैं जितनी कि आप पहले दिया करते थे। जैसे होता है ना कि too much giving, too much love, सारी दुनिया को छोड़ देना, बस एक ही के इंसान पर पूरा ध्यान। लेकिन सामने वाला आपको टेकन फॉर ग्रांटेड लेकर चला गया, यानी कि DIVINE MASCULINE उसी में अपनी जीत समझ रहे हैं, या अब तक उन्होंने सोचा कि मुझे अपने कंफर्ट जोन में रहना चाहिए, तो वो उस तरफ चले गए। क्यों? क्योंकि आपकी तरफ से उनको कुछ ज़्यादा ही प्रेम मिल रहा था और उन्हें वो चीज़ें समझ में नहीं आई। अब सच्चाई उनके पल्ले पड़ रही है, उन्हें समझ में आ रहा है कि yes, I am with you, I am in you, I am you, ये वाली बात, आई एंड यू एक साथ हैं, ऐसा उनको फील हो रहा है क्योंकि उन्होंने काफ़ी कुछ हील किया है और वो यही कह रहे हैं कि मैंने कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें हील की हैं और इस सेपरेशन में मैंने बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ सीखा है, इसलिए मैं तुम्हारे पास वापस आता हूँ। और वापस जब वो आ रहे हैं, अगर आ चुके हैं और विद इन टू डेज़, क्योंकि क्या है कि अभी full moon एनर्जी भी आएगी, तो विद इन टू डेज़ ऐसा उनका फीलिंग्स है, तो हो सकता है कि वो आप तक आएँ और वो सारी बातें करें कि हाँ yes I love you and this and that, हाँ मुझसे गलती हुई ये वो, लेकिन लिटिल बिट ईगो हो सकता है कि अभी भी बाकी हो, तो जिसमें कि वो आपको झुकाने की कोशिश करें और ये कहें कि मेरा प्यार तुम्हारे लिए है, लेकिन, लेकिन को ज़रूर ऐड कर सकते हैं तो DIVINE MASCULINE। तो उनका जो इनर मैसेज आपके लिए है वो यही है कि तुम ही मेरी डिवाइन फेमिनाइन हो। हार्ट के बिल्कुल कोने से मैंने तुम्हें जाना है, तुम ही मेरी ब्यूटी हो, स्ट्रेंथ हो, विस्डम हो। मैं किसी तरह का, का इल्यूजन से अब मैं बाहर निकलने की कोशिश कर रहा हूँ और इस जर्नी के पर्पस को समझने की कोशिश कर रहा हूँ। तुम से ही मैंने जो स्ट्रेंथ पाई है, ऑथेंटिसिटी पाई है, उसी में ही मैं एक हारमोनी में आना चाहता हूँ। अब यिन यांग के बारे में उन्होंने सुना है कि नहीं सुना है ये तो आपके DIVINE MASCULINE ही जानेंगे, लेकिन जो DIVINE MASCULINE का जो यिन यांग एनर्जी है वो काफ़ी हद तक बैलेंसिंग स्टेट में है, क्योंकि वो खुद से भी प्यार करने लगे हैं। उन्हें अभी तक यही लगता था कि मुझे दूसरों को दिखाने के लिए वो शो करना है कि यस I am masculine, या मैं ऐसा हूँ, ये ऐसा कर दूँ तो दूसरा मुझे ऐसा समझेगा, ऐसा कह दूँ तो दूसरा मुझे ये समझेगा। आप मतलब जितना ज़्यादा DIVINE MASCULINE प्रिटेंड करते थे उतना वो ऐसा नहीं कर रहे हैं, अब एक ऑथेंटिसिटी में आ चुके हैं। तो उनका मैसेज यही है कि तुमसे ही मैंने जाना है कि सच क्या है, क्या है और ऑथेंटिसिटी क्या है। तो आज के लिए इतना ही, लेकिन विद इन टू डेज वो वापस आकर इसी तरह की बात कर सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड ना रहें आप भी डिवाइन फेमिनाइन। और बस यही है कि एक कूल एंड काम माइंड से ही उनको डील करें, अदरवाइज कुछ टाइम के लिए थोड़ा सा ब्रेक ले लें और उसके बाद ही कुछ कहने सुनने लायक आप भी हैं तभी कुछ बात कीजिएगा, otherwise no response is the best response, हमेशा अच्छा ही रहता है, ये वाली बात है। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे कल फिर, धन्यवाद।